नमस्कार दोस्तों फिल्म गोड़ फादर के रिवीव में आपका स्वागत है दोस्तों गोड़ फादर जो की तमील मोवी लूसिफर का रिमेक है लूसिफर जिसमें मौहनलाल ने बहुत ही जबर्दस तरीके से टाइटल रोल प्ले किया था और उनकी एक्टिंग कितनी लाज तता टॉलिवूड का मिश्रण है मतलब इसमें मेगा इस्टार चेरंजी वी तो ही साथ में सुपरिश्टार सल्मान खान भी आपको साथ में नजर आई है लेकिन उनका क्यों एक केम्यों है तो पहले बात करते हैं फिल्म की मोहन राजा ने इस फिल्म को डारेट किया है और सामियाब होती है इतना भी आप चुस्त नहीं कर सकते इतना भी टाइट नहीं कर सकते कि आप बोरी नहीं होंगे कई जगह आपको बोरीत महसूस होगी क्योंकि फिल्म की लंबाई करीब 2 गंटे 40 मिनट की फिल्म है तो कई जगह आपको बोरीत definitely महसूस होने वाली इसमें को ज्यादा एक्षन डाला गया है कि पोलिटिकल नामा में वैसे इतना ज्यादा एक्षन होता नहीं है लेकिन यह पर काफी जबरदस्त एक्षन दिखाया गया पुरी फिल्म में एक्षन ही एक्षन है मतलब एक्षन से बरी हुई फिल्म है तो पुल मिलाकर करके फिल्म ठीक ह अप yapish film को सुपरम मूजी कर सकते एक्सिलंट मूजी कर सकते पहुत अच्छी मूजी कर सकते ऐसा नहीं है लेकिन फिलम एक वार देख भी सकते एक बार देखने से आप ऑफ भी नहीं आ हो और आपकापयानी वसूल जाएगा लेकिन जैसा कि मैंने का कि एक बहुत ज्यादा उमीदे लेकर कि आप यह फिल्म देखने मच जाईएगा क्योंकि उतनी ज्यादा उमीदों वाली यह फिल्म है नहीं बस एक ठीक टाक एवरेज मूवी है इसकी फिल्म का ठीक है लेंग थोड़ी ज्यादा जिसको बात करें तो चलन जीवी का अच्छे अक्टर है यहाँ पर भी काफी अच्छे लगते हैं उनके चलने का अंदाज डायलोग डिलीवरी का अंदाज अच्छे लगते हैं लेकिन अब इस उमर में इतने ज्यादा एक्शन करना कई जग है आपको आट बटा भी लगेगा ठीक का कोई ज्यादा बड़ा रोल है नहीं केमियू है लेकिन जब वों एंट्री करते हैं तो अच्छे जरूर लगता है मज़ा जरूर हुआं कि सल्मान खान की डाइन करते में यह तो यहान निजर आते मिए ऐससें कई त्रस से आपने उनको पहले भी प्यप्रते हुई आपक जाद फिल्म के लिए अच्छा होता लेकिन चुकि इसमें सल्मान खान है तो थोड़ी बहुत इंदी में भी ये फिल्म कुछ ओडियंस को देखने के लिए जाएंगे लेकिन कुल मिलाकर गई है औस फिल्म में एक एवरेज मुवी है कैसा वसूल में खह सकता हूं इसको कुछ कुछ दर्सकों को पसंद आएगी लेकिन कई ओको पसंद भी नहीं आएगी क्योंकि कई जगे फिल्म आपको बहुत भी करती है कोई ज्यादा मज़ेदार मुवी नहीं है एक बार आप सल्मान खान के लिए या चरण जीवी सर के लिए देखना चाहिए तो जरूर देख सकत है उनने ही लुसिफर जैसी फिल्म यह बन पाई है तो दोस्तों मिला करके एवरिज मुवी है मैं इसको 2.5 इस्टार रेटिंग दूंगा अगर आपने यह फिल्म देखिए तो आप कमेंट करके जरू बताएगा कि आपको यह फिल्म कैसे लगी धन्यवाद दोस्तों चैनल सबस्क्राइब कर लिजिए